दोस्तों instamoney बताती है कि यहाँ पर आप सिर्फ दो मिनट के अंदर लोन ले सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो इन्होंने बताया है कि मात्र दो मिनट के अंदर इस एप्लीकेशन से आप लोन ले सकते हो। तो इसमें कितनी सच्चाई है, क्या सच में हमें दो मिनट के अंदर लोन मिलती है, क्या हमें इस एप्लीकेशन से लोन लेना चाहिए या नहीं। और यहाँ पर दोस्तों instamoney एप्लीकेशन में लोन लेने से पहले कुछ फीस पे करनी होती है, वो फीस क्यों ली जाती है यहाँ पर दोस्तों आज मैं फीस पे करके भी बताऊंगा कि यह फीस पे करने के बाद हमें लोन मिलती है या नहीं। यानी कि दोस्तों इस एप्लीकेशन की पूरी सच्चाई बताऊंगा। अगर आप भी इस एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हो तो पहले इस वीडियो पूरा देख लो, आपका सारा डाउट क्लियर होने वाला है। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये Video pasand aaye to एक like जरूर कर देना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरीके से न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं प्ले स्टोर पर और हमने डाउनलोड कर ली है instamoney एप्लीकेशन। आप पहले डाउनलोड मत करना, पहले ये वीडियो पूरा देख लेना। अगर आपको सही लगता है तो बाद में यहाँ पर इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करके लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप पहले ये वीडियो पूरा देख लो, उसके बाद आपको डाउनलोड करना है तो आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हमने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है। अब यहाँ पर हम इसे ओपन करते हैं। तो सबसे पहले हमसे यहाँ पर कुछ परमिशन पूछी जाएगी, तो यहाँ पर हम यस I agree पर क्लिक करके सारी परमिशन का अलाउ कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमें दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर हम इस एप्लीकेशन के ऑलरेडी यूजर है तो यहाँ पर हमें साइन इन करना होगा, अदरवाइज यहाँ पर हमें साइन अप करना होगा। तो हम नए यूजर है तो यहाँ पर हम साइन अप पर क्लिक करेंगे। जैसे साइन अप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने तीन ऑप्शन आएंगे कि हम साइन अप किस तरीके से करना चाहते हैं। गूगल से करना चाहते हैं, फेसबुक से करना चाहते हैं या मोबाइल नंबर से करना चाहते हैं। तो सबसे आसान तरीका रहेगा मोबाइल नंबर से साइन अप करना। तो यहाँ पर हम मोबाइल नंबर चूज़ करेंगे, उसके बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे और सेंड ओटीपी पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। तो हमारे मोबाइल नंबर पर यहाँ पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा और यहाँ पर हम एंटर करेंगे। तो ओटीपी एंटर करने के बाद हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक सोशल मीडिया अकाउंट कॉन्टेक्ट करना होगा, यानी कि इसके साथ लिंक करना होगा। तो यहाँ पर आप गूगल आईडी पे दे सकते हो और फेसबुक पे लिंक कर सकते हो। तो यहाँ पर हम साइन इन विथ गूगल पर क्लिक करेंगे और हमारे एक जीमेल आईडी यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। जीमेल आईडी ऐड करने के बाद हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें यहाँ पर हमारा पैन कार्ड नंबर एंटर करना है। जैसे पैन कार्ड नंबर एंटर करेंगे तो नीचे दोस्तों हमारे पैन कार्ड में जो नाम होगा वो यहाँ पर ऑलरेडी आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है और जेंडर चूज करना है। जैसे जेंडर चूज कर लेंगे तो हमारे सामने कुछ और ऑप्शन नीचे ओपन हो गए, जिसमें हमें प्रोफेशनल डिटेल देनी है। तो प्रोफेशनल डिटेल में सबसे पहले हमारा एम्प्लॉयमेंट टाइप चूज करना है कि हम सैलरीड है या सेल्फ एम्प्लॉय। तो यहाँ पर मैं दोस्तों आज जिस भाई का लोन अप्लाई कर रहा हूँ वो एक सैलरीड पर्सन है, तो यहाँ पर दोस्तों मैं सैलरीड पर्सन चूज कर रहा हूँ। उसके बाद इस पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर हमें कुछ और भी डिटेल फिल करनी होगी, जिसमें यहाँ पर हमारा कंपनी का नाम एंटर करना है, डिजिग्नेशन चूज करना है, हमारा वर्क एक्सपीरियंस एंटर करना है, उसके बाद करंट वर्क एक्सपीरियंस एंटर करना है, उसके बाद नीचे यहाँ पर हमारी मंथली सैलरी एंटर करनी है, सैलरी का मोड चूज करना है कि हमारी सैलरी बैंक में आती है, चेक द्वारा आती है या कैश में मिलती है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमारी लैंग्वेज चूज करनी है, तो यहाँ पर सिलेक्ट परफेक्ट लैंग्वेज पर क्लिक करके हमें यहाँ पर हमारी नेटिव लैंग्वेज चूज कर लेनी है। उसके बाद सिंपली सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। तो सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें सबसे पहले हमारा पिन कोड नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद ये पूछ रहे हैं कि क्या आपने पास्ट में कहीं से लोन ली हुई है, अगर ली हुई है तो यहाँ पर यस करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर नो कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ सवाल पूछे जाएंगे, उसका जैसे जैसे हम जवाब देते जाएंगे वैसे वैसे नीचे कुछ और ऑप्शन ओपन होते जाएंगे और सारे ऑप्शन को आपको टिक करना होगा। यहाँ पर दोस्तों हमने नो कर दिया तो अगला पेज ओपन हुआ जिसमें बताया गया है कि क्या आपके पास क्रेडिट कार्ड है, अगर है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। उसके बाद दोस्तों ये पूछ रहे हैं कि क्या 2014 के बाद आपने किसी भी लोन का ईएमआई ड्यू किया है, अगर किया है तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। उसके बाद आपकी जिस बैंक में सैलरी आती है वो बैंक यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद ये पूछ रहे हैं कि क्या इस बैंक में एटीएम कार्ड है, अगर है तो यस करना है, अदरवाइज नो करना है। उसके बाद नीचे ये पूछ रहे हैं कि क्या इस बैंक अकाउंट में इंटरनेट बैंकिंग की सुविधा अवेलेबल है, अगर है तो यस करना है, अदरवाइज यहाँ पर आपको नो कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे ये पूछ रहे हैं कि आपको कितनी लोन की ज़रूरत है। उसके बाद ये पूछ रहे हैं कि आपको कितने इंटरेस्ट पर लोन चाहिए, तो वो यहाँ पर आपको चूज़ करना है। तो यहाँ पर आप सिलेक्ट इंटरेस्ट रेट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इंटरेस्ट आ जाएंगे। मिनिमम दो परसेंट इंटरेस्ट से यहाँ पर लोन स्टार्ट होता है और चार परसेंट तक जाता है। तो कोई मूर्ख तो नहीं है तो चार परसेंट सेलेक्ट करेंगे तो सबसे कम इंटरेस्ट पे यहाँ पर हमें चूज़ करना है। तो यहाँ पर हम दो परसेंट चूज़ कर लेते हैं। ये सारा कुछ यहाँ पर क्लिक करने के बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा submit and check eligibility, simple हमें उस पर क्लिक कर देना है। तो अब यहाँ पर दोस्तों हमारी एलिजिबिलिटी चेक होगी, तो यहाँ पर हमें थोड़ी देर वेट करना है। यहाँ पर हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, सिबिल स्कोर वगैरह चेक होगा और हमें तुरंत ही बता दिया जाएगा कि हम कितनी लोन के लिए एलिजिबल है। तो यहाँ पर दोस्तों आप हमारे केस में देख सकते हो हम बारह हज़ार पाँच सौ रुपये के लोन के लिए एलिजिबल है, जिसमें हमें तीन टेन्योर मिले हैं। हम तीन महीने के लिए भी लोन ले सकते हैं, चार महीने के लिए भी ले सकते हैं और पाँच महीने के लिए भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों हम हमारी लोन चूज भी कर सकते हैं कि हमें कितनी लोन की ज़रूरत है। अब यहाँ पर दोस्तों लोन लेने के लिए हमें यहाँ पर लोन का पर्पस सिलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सेव लोन रिक्वायरमेंट, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक कर देना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसका नाम है असेसमेंट फीस। अब यहाँ पर दोस्तों ये बोल रहे हैं कि अब आगे बढ़ने के लिए आपको एक फीस पे करनी होगी जिसे ये असेसमेंट फीस बोलते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों ये फीस क्यों पे करनी होती है, तो ये बोल रहे हैं कि आपका क्रेडिट रिपोर्ट चेक करने के लिए यहाँ पर आपको फीस पे करनी होगी। अब यहाँ पर दोस्तों ये फीस पे करने के बाद भी आपको लोन मिलेगी या नहीं उसकी कोई भी गारंटी नहीं है। अब यहाँ पर दोस्तों आगे आपको क्या क्या स्टेप करना होगा वो यहाँ पर बताया हुआ है कि पहले आपको असेसमेंट फीस पे करनी होगी, उसके बाद आपको केवाईसी करनी होगी, उसके बाद ये तय करेंगे कि आपको लोन अमाउंट मिलेगी या नहीं, यानी कि आपकी केवाईसी के आधार पर आपकी एलिजिबिलिटी चेक होगी, उसके बाद आपको पता चलेगा कि आपको लोन मिलेगी या नहीं। अगर मिलती है तो उसके बाद आपको लोन अमाउंट डिसबर्समेंट हो जाती है मात्र दो मिनट के अंदर। अब यहाँ पर एक और बात मैं दोस्तों बता दूं कि अगर आपको लोन नहीं मिलती तो ये फीस रिफंडेबल नहीं है, यानी कि आपको चाहे लोन मिले या ना मिले, आप जो यहाँ पर फीस पे करोगे वो रिफंड नहीं होगी। अगर नहीं मिलती तो भी ये फीस तो आपको चली जाएगी। यहाँ पर इन्होंने साफ साफ बताया भी हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं एक काम करता हूँ, ये फीस पे करके आगे क्या क्या प्रोसेस कंप्लीट करनी होती है वो आपको दिखा देता हूँ ताकि आपको सारा फंडा क्लियर हो जाए। तो यहाँ पर फीस पे करने के लिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा proceed to pay one nine nine rupees, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। तो हमें यहाँ पर पेमेंट मेथड चूज करना होगा जिसमें बताया गया है कि यहाँ पर आप नेट बैंकिंग या कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो या यूपीआई ऐप से करना चाहते हो। तो यहाँ पर हम यूपीआई ऐप चूज करेंगे और यहाँ पर प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे।
तो हमारे सामने दोस्तों यहाँ पर यूपीआई ऐप आ जाएगी, इसमें से हम फ़ोन पे चूज़ कर लेते हैं। तो हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा फ़ोन पे पर, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी पे अमाउंट यहाँ पर आ चुकी है। अब यहाँ पर पे पर हमें क्लिक करना है। पे पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमसे पासवर्ड वगैरह पूछा जाएगा, तो यहाँ पर हम एंटर करते थे और यहाँ पर हमारा एक सौ निन्यानवे रुपया पे कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा एक सौ निन्यानवे रुपया सक्सेसफुली पे हो चुका है। उसके बाद हमें रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा इस एप्लीकेशन में और यहाँ पर आप देख सकते हो असेसमेंट फीस सक्सेसफुली रिसीव यहाँ पर भी हो चुकी है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें अब हमें यहाँ पर केवाईसी करनी होगी। तो केवाईसी के लिए यहाँ पर बताया गया है कि आपको अपना पैन कार्ड रेडी रखना है और किस तरीके से यहाँ पर ये पैन कार्ड अपलोड करना होगा उसका इंस्ट्रक्शन बताया हुआ है। तो आप यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलेगा proceed to live links check, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक करना है। जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो हमसे यहाँ पर कैमरा की परमिशन पूछी जाएगी, तो उसे हमें अलाउ कर देना है। जैसे अलाउ करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों केवाईसी में हमें एक सेल्फी देनी होगी, तो सेल्फी के लिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन बताया हुआ है कि किस तरीके से यहाँ पर हमें सेल्फी देनी है। उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड टू टेक सेल्फी पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमारे एक सेल्फी क्लिक कर लेनी है। सेल्फी क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने बैक कैमरा ओपन हो जाएगा और यहाँ पर हमें एक पैन कार्ड अपलोड करना होगा, यानी कि पैन कार्ड का फोटो क्लिक करना होगा। और यहाँ पर अगर हमारा पैन कार्ड का फोटो सही क्लिक हो चुका है तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा यूज this document, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक कर देना है, तो हमारा पैन कार्ड यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमारा वेरिफिकेशन फिर से होगा, यहाँ पर हमारी पैन कार्ड डिटेल चेक होगी और थोड़ी देर में यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा पैन कार्ड is validate हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें हमें आधार कार्ड की डिटेल देनी होगी, यानी कि हमारा आधार कार्ड का फ्रंट फोटो और बैक फोटो हमें अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर हम फटाफट से आधार कार्ड का फ्रंट फोटो और बैक फोटो अपलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे हमने आधार कार्ड का फ्रंट फोटो और बैक फोटो अपलोड कर लिया तो हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है और जिसमें हमारे आधार कार्ड में जो एड्रेस है वो पूरा का पूरा यहाँ पर आ गया है। अब यहाँ पर दोस्तों हमें कुछ नहीं करना है, सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर हम सबमिट करेंगे तो हमारे यहाँ पर दोस्तों क्रेडिट रिपोर्ट फिर से चेक होगा। यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लगेगा, तो यहाँ पर हमें थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। फिर से यहाँ पर हमारा बैंक सिलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पर हम सिलेक्ट अ बैंक पर क्लिक करेंगे और जिस बैंक में हम इस लोन अमाउंट को लेना चाहते हैं उसे यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने दोस्तों अगला पेज ओपन होगा, जिसमें अब यहाँ पर हमारा बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होगा। अब बैंक स्टेटमेंट हम दो तरीके से अपलोड कर सकते हैं, एक तो नेट बैंकिंग के जरिए भी यहाँ पर हम अपलोड कर सकते हैं और पीडीएफ के जरिए भी यहाँ पर हम बैंक स्टेटमेंट अपलोड कर सकते हैं। तो सबसे दोस्तों बेस्ट तरीका है नेट बैंकिंग के जरिए। तो हम नेट बैंकिंग के जरिए ही यहाँ पर हम बैंक स्टेटमेंट अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर हम पहला ऑप्शन सिलेक्ट रखेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो हमसे यहाँ पर नेट बैंकिंग का यूजर नेम और पासवर्ड पूछा जाएगा। यहाँ पर हमें ये दोनों चीज़ दे के यहाँ पर सिंपल इस बॉक्स पर टिक करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और ऑटोमेटिक से हमारा बैंक स्टेटमेंट उठा लेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमारे सामने स्टेटमेंट आ जाएगा, जिसमें हमारी लोन की सारी डिटेल रहेगी, उसे हमें एक बार अच्छे से देख लेना है। उसके बाद सिंपल यहाँ पर I agree पर हमें क्लिक कर देना है।
जैसे यहाँ पर दोस्तों हम I agree पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पर दोस्तों हमारा सक्सेसफुली अपलोड लिखा हुआ आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों हमें कुछ नहीं करना है, थोड़ी देर वेट करना है। यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और हमारे सामने लोन एग्रीमेंट आ जाएगा। अब यहाँ पर इस एग्रीमेंट को आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो, अदरवाइज यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सेव एंड कंटिन्यू, तो सिंपल हमें उस पर क्लिक कर देना है। जैसे उस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पर दोस्तों हमारी लोन डिटेल सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी और यहाँ पर ये लोन एप्लीकेशन सारी प्रोसेस में चली जाएगी। अब यहाँ पर दोस्तों हम इसके होम पेज में आ चुके हैं, जिसमें आप देख सकते हो हमारी पाँच हज़ार रुपये की लोन है जो कि अभी प्रोसेसिंग में है। यहाँ पर हमें ये लोन अमाउंट डिस्बर्समेंट नहीं हुई है, हमें यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है। थोड़ी देर में ही हमें पता चल जाएगा कि ये लोन अमाउंट हमारे बैंक अकाउंट में आई गई या नहीं। तो यहाँ पर हम दोस्तों थोड़ी देर वेट करते हैं और थोड़ी देर बाद दोस्तों फिर से इस एप्लीकेशन को ओपन करके इसका स्टेटस देखते हैं। तो हमने यहाँ पर दोस्तों थोड़ी देर वेट किया और यहाँ पर दोस्तों हमें स्टेटस पर क्लिक किया तो यहाँ पर दोस्तों इसका फंडा अब शुरू होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी प्री अप्रूव लोन अमाउंट थी पाँच हज़ार रुपया जो कि अंडर वेरिफिकेशन में गई थी और लास्ट एंड में आके यहाँ पर हमारी लोन अमाउंट डिक्लाइन हो चुकी है, यानी कि ये लोन अमाउंट हम हमारे बैंक अकाउंट में नहीं ले सकते। तो यही दोस्तों प्रॉब्लम होती है कि पहले हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सारा कुछ चेक हो जाता है, उसके बाद हमें प्री अप्रूव लोन ऑफर भी मिल जाती है, उसके बाद यहाँ पर लास्ट में आके हमारी लोन अमाउंट डिक्लाइन हो जाती है, यानी कि हम ये लोन अमाउंट को नहीं ले सकते। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने एक सौ निन्यानवे रुपया पे किया था, वो भी हमारा विवअप नहीं होगा, यानी कि रिडीम नहीं होगा और यहाँ पर हमें लोन भी नहीं मिलेगी। तो इसी वजह से दोस्तों मैं आपको शुरुआत में बता रहा था कि यहाँ पर मैं कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा, उसके बाद ही आपको खुद को तय करना है कि इस एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है या नहीं। तो अब यहाँ पर दोस्तों आपको पूरा फंडा क्लियर हो चुका है कि ये एप्लीकेशन किस तरीके से काम करती है। हाँ, यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे केस में मैंने देखा कि कुछ कुछ लोगों को यहाँ पर लोन भी मिल जाती है, लेकिन उसका सिबिल स्कोर बहुत ही अच्छा होता है और एक सैलरी पर्सन होते हैं और उसकी सैलरी बहुत ही ज़्यादा होती है। लेकिन ज़्यादातर दोस्तों सौ में से नब्बे लोगों को यहाँ पर लोन रिजेक्ट हो जाती है और एक सौ निन्यानवे रुपया जो इन्होंने पे किया होगा वो भी नहीं मिलेगा। तो ऐसे एप्लीकेशन से दोस्तों आपको बच के रहना चाहिए, फालतू के पैसे इनको आपको नहीं देना चाहिए। मेरी राय तो सिंपल सी है दोस्तों कि आप इस एप्लीकेशन की तरफ ना हो तो ही अच्छा है। बाकी आपकी मर्जी दोस्तों, आपको एप्लीकेशन अच्छी लगती है तो आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। अदरवाइज दोस्तों मैं तो यही कहूँगा कि मूर्ख मत बनो, इसकी सच्चाई पहले जान लो, उसके बाद आप तय करना कि आपको यहाँ पर लोन लेनी चाहिए या नहीं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये Video pasand आई होगी। अगर Video pasand आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।